Good morning friends, SSC MTS batch में आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। तो आज की जो प्रैक्टिस सेट हम लोग की है, इंग्लिश की प्रैक्टिस सेट है। सेशन नंबर कितना है? सेशन नंबर तीन हो जाएगा। प्रैक्टिस सेट कितना हो जाएगा? प्रैक्टिस सेट तीसरा है, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड जो प्रैक्टिस सेट है हम लोग कर चुके हैं, SSC MTS के अकॉर्डिंग है। अगर आप लोग उस प्रैक्टिस सेट को नहीं देखें दोस्तों तो वह आपके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिए। अगर आप लोग को उस वीडियो को देखना है तो SSC MTS की एक प्लेलिस्ट मौजूद है, आप लोग वहां पे जाइए, सारी लेक्चर वहां पे पड़ी हुई है जो आपके लिए, जो SSC MTS के लिए अगर इस बार एग्जाम क्रैक करना है तो उस वीडियो को जरूर देखिए। फॉलो कीजिए इस चैनल को और लाइक शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। तो हम लोग का मेन टारगेट है दोस्तों पच्चीस बाई पच्चीस, पच्चीस नंबर किसी तरह हासिल करना है, किसी तरह लड़ना है इसके लिए, और इस बार SSC MTS के एग्जाम को क्रैक करना है, ठीक है। तो आज डेट, डेट देख सकते हैं इक्कीस सात दो हज़ार चौबीस, और आप लोग अच्छे दिल से सोच को निगेटिव मत डलिए, उसको पॉजिटिव कीजिए और अपनी पढ़ाई अपनी तैयारी अच्छे तरीका से रखिए। ओके, हम आप लोग के लिए कामना करते हैं और आप लोग के लिए डेली मेहनत करते हैं, इंग्लिश के लिए प्रैक्टिस सेट लाते हैं और जो general awareness होते हैं उनके लिए भी प्रैक्टिस सेट इस चैनल से कराते हैं। तो आप लोग जो पीछे के वीडियो बनाए थे उसमें बहुत सारे साथियों, मित्रों, भाई बहन के द्वारा बहुत अच्छा योगदान दिया गया है, तो आप लोग भी इस वीडियो को शेयर भी करिएगा और इसको भी बहुत अच्छा से योगदान दीजिएगा, अपना सहमति जताइएगा, ठीक है दोस्तों। तो आइए देखते हैं प्रश्न हम लोग पहला इंग्लिश लैंग्वेज, अंग्रेजी भाषा। फर्स्ट प्रश्न जो मेरा लेने का मेन मोटो है कॉमन एरर से। कॉमन एरर के प्रश्न एक आ सकते हैं, इसलिए हम सोचे कि चलिए एक या दो कॉमन एरर के प्रश्न करा देते हैं साथियों को, जिससे उनको रूबरू हो जाएगा कि किस तरह हम कॉमन एरर के प्रश्नों को करते हैं, कहाँ पे थोड़ी सी त्रुटियां होती है, कहाँ पे मिस्टेक होते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों थोड़ा सा मेरा वीक कमजोर है, तो अगर उसमें कुछ त्रुटि होती है तो उसके लिए आप लोगों से क्षमा प्रार्थी आते हैं, क्षमा प्रार्थी होंगे। ओके, तो यहाँ पे अगर फर्स्ट प्रश्न देखते हैं कि in the following some parts of sentence may have errors, find out which part of the sentence has an error, select the appropriate option. If the if a sentence is free from error, select number error, ठीक है। यहाँ पे जो कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्य के कुछ भाग में त्रुटियां हो सकती है, उसको पता लगाना है। वाक्य के किस भाग में त्रुटि है उस विकल्प को चुनना है। अगर किसी भी वाक्य में किसी भी प्रकार की त्रुटि नहीं है तो कोई भी त्रुटि को नहीं चुनना है। ये प्रश्न, ये जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम लोग प्रश्न की ओर आते हैं। <clears throat> यहाँ पे जो प्रश्न आप लोग देख सकते हैं कि जो modern medicine has scored significant victories, ठीक है। यहाँ पे अगर फर्स्ट में देखेंगे against both infection and trauma, और सेकेंड में है कि the major cause of ill health and death are no error दिया गया है तीसरा में। <clears throat> तो अगर यहाँ पे हम पूरा को डिफाइन करेंगे तो आधुनिक चिकित्सा, इसके बाद जो फर्स्ट में दिया गया है संक्रमण और आघात दोनों के विरुद्ध महत्वपूर्ण जीत हासिल की। सेकेंड में है कि अस्वस्थ और मृत्यु के प्रमुख कारण, और तीसरा में दिया गया है कोई त्रुटि नहीं है। अब यहाँ पे आप लोग को हम बताते हैं कहाँ पे गलती हो रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन को हम लोग सेलेक्ट करते हैं, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। आप लोग के दिमाग में आ रहा होगा सर फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट किए, क्यों सिलेक्ट किए, देखिए साथियों आप लोग को बताते हैं। जो यहाँ पे मॉडर्न जो मेडिसिन दिया गया है, ये मेडिसिन से दिया गया है, ये जो हो जाएगा ये प्लुरल सब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त हो रहा है। ये जो सिंगुलर और प्लुरल दो तरह के होते हैं, तो यहाँ पे जो है प्लुरल सब्जेक्ट के रूप में डिनोट हो रहा है। तो जब भी प्लुरल सब्जेक्ट आते हैं उसके साथ हैज का प्रयोग नहीं होता है, उसके साथ हैज का प्रयोग नहीं होता है साथियों, उसके साथ हैव का प्रयोग होता है। सिंगुलर के साथ हैज का प्रयोग होगा, प्लुरल के साथ हैव का प्रयोग होता है। तो ठीक है, तो यहाँ पे जो प्लुरल सब्जेक्ट है वह मॉडर्न मेडिसिन हो जाएगा, और जो प्लुरल हो जाएगा ये एक ऑक्सिलरी वर्ब हैव के रूप में हो जाएगा। जो प्लुरल हो जाएगा ये एक ऑक्सिलरी वर्ब हैव के रूप में प्रयुक्त होगा। ठीक है दोस्तों, तो समझ में आ गया आप सभी साथियों को कि हैज के जगह पर हैव का प्रयोग होगा। हैव का प्रयोग इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पे जो मॉडर्न मेडिसिन दिया गया है ये प्लुरल सब्जेक्ट के रूप में डिनोट हो रहा है, इसी के वजह से यहाँ पे हैज के जगह पर हैव हो रहा है। अगर करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो देख सकते हैं करेक्ट आंसर जो यहाँ पे हम बनाए हैं कि मॉडर्न मेडिसिन हैव, यहाँ पे देख सकते हैं हैज के जगह पर हैव होगा, स्कॉट सिग्निफिकेंट विक्ट्रीज, आधुनिक जो है चिकित्सा ने महत्वपूर्ण सफलताएं को हासिल की है। समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ, कोई इशू होगा तो जरूर आप कमेंट करके बता दीजिएगा। ठीक है, आगे आगे देखते हैं जो सेकंड प्रश्न है। यहाँ पे जो सेकंड प्रश्न है ये भी कॉमन एरर के ही प्रश्न लिए हैं, बोले हैं आप लोगों से दो या तीन प्रश्न कॉमन एरर के जरूर कराएंगे। तो वही चीज है, the following sentence has been divided into part, one of the them may contain an error. Select the part that contain the error from the given option. If there is no error, select no error. ठीक है, तो यही बात कर रहा है कि निम्नलिखित वाक्यों को भागों में विभाजित किया गया है, एक भाग, दो भाग, सेकेंड भाग, थर्ड, फोर्थ, इस तरह। इनमें एक त्रुटि देखने को मिल सकती है। अगर उस भाग में कोई भी भाग में त्रुटि है तो उस त्रुटि को चुनना है, अगर नहीं है तो उसे नहीं चुनना है। समझ में आ गया। तो यहाँ पे अगर प्रश्न की बात करेंगे, देखिएगा डिस्क्रिप्शन में इस बात को सुनिश्चित कर दिया गया, ठीक है। और यहाँ पे जो आंसर दिया गया है कि मॉडर्न साइंस है broken many myths about our food and diet, ठीक है। यहाँ पे कहने का मेन मोटो हो कि जो आधुनिक विज्ञान है यह हमारे भोजन और आहार के बारे में कई मिथक तोड़े हैं। इस त्रुटि को हम लोग को देखना है कि कहाँ पे ये त्रुटि हो रहा है, किस ऑप्शन में त्रुटि हो रहा है। तो अगर हम लोग डी ऑप्शन को अगर सेलेक्ट करते हैं, ये सही हो रहा है मॉडर्न साइंस है, आधुनिक विज्ञान है, मॉडर्न साइंस है जो है आधुनिक विज्ञान में। क्यों यहाँ पे गलत हो रहा है? अभी जस्ट आप लोग के फर्स्ट ऑप्शन में बताएं कि जहां पे सिंगुलर होगा दोस्तों वहां पे किसका प्रयोग होगा, हैज का प्रयोग होगा, और जहां पे प्लुरल होगा वहां पे दोस्तों हैव का प्रयोग होगा। अभी जस्ट आप लोग को बताए हैं, तो वही चीज अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मॉडर्न जो साइंस है ये जो है सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में डिनोट हो रहा है, सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग, प्रयुक्त हो रहा है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे हैव के जगह पर क्या होना चाहिए, यहाँ पे हैव के जगह पर हैज होना चाहिए। क्या बताइए, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? अगर समझ में आ रहा होगा दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर आप लोग करिएगा दोस्तों, इससे हम लोग को बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। समझ में आ गया? ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, हैज होगा। फिर से आप लोग को पुनः बता देते हैं कि जहाँ पे जो सब्जेक्ट सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में आएगा, सिंगुलर सब्जेक्ट प्रयोग होगा तो वहां पे हैज का प्रयोग होगा, अगर प्लुरल सब्जेक्ट आएगा तो वहां पे हैव का प्रयोग होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है। करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो देख लीजिए करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर है कि मॉडर्न साइंस हैज, देख सकते हैं, broken many myths about our food and diet. आधुनिक विज्ञान ने हमारे भोजन और आहार के बारे में कई मिथकों को तोड़ दिया है। क्लियर हो गया? ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे जो तीसरा प्रश्न है कि identify the segment in the sentence which contains and grammatical error from the given option. दिए गए विकल्प में से वाक्य में से वह खंड को पहचानना है जिसमें व्याकरण संबंधी कुछ त्रुटि दी गई है। ओके, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे जो प्रश्न दिए गए हैं कि outside the cinema hall there was a queue of people people waiting to see the movie, मतलब सिनेमा हॉल के बाहर फिल्म देखने के लिए लोगों की कतार लगी हुई थी। अब यहाँ पे हम लोग को ऑप्शन को चेक करना है कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि गलत हो रहा है। त्रुटि किस ऑप्शन में है दोस्तों? तो ऑप्शन ए में त्रुटि है, ऑप्शन ए में त्रुटि है। इसलिए त्रुटि है दोस्तों क्योंकि क्यू के पहले, क्यू के मतलब होता है लगातार, क्यू के पहले जो होना चाहिए ए का प्रयोग होना चाहिए, आर्टिकल ए का प्रयोग होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पे जो होना चाहिए ए का प्रयोग होना चाहिए। तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो रहा है कि there was a queue of, मतलब वी ऑफ मतलब वहां कतार लगी हुई थी।
आर्टिकल ए का प्रयोग होगा, इसलिए होगा प्रयोग क्योंकि सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले आर्टिकल जो लगता है ए और एन, एन का प्रयोग होता है। सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले दोस्तों आर्टिकल ए और एन का प्रयोग होता है। क्लियर है कि नहीं है? ठीक है, तो इसी के अकॉर्डिंग इसके वजह से मतलब क्यू के पहले ए का प्रयोग होगा। समझ में आ गया? अगर, अगर हम लोग करेक्ट आंसर की बात करेंगे, ध्यान से देख लीजिए, करेक्ट, करेक्ट आंसर जो हो जाएगा कि outside the cinema hall there was, देख सकते हैं यहाँ पे क्वी आ गया, a, a queue of people waiting to see the movie. Cinema hall के बाहर फिल्म देखने के लिए लोगों की कतार लगी हुई थी। समझ में आ गया, क्लियर है? ठीक है, चलते हैं प्रश्न, जो नेक्स्ट प्रश्न है फोर पे। तो वही बात है, जो फोर प्रश्न है कि identify the most appropriate option the substituted underline segment in of no substitution is required, select number substitution. यहाँ पे कह रहा है कि रेखाखंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प को पहचान करिए, प्रतिस्थापन आवश्यक नहीं हो तो प्रति, कोई प्रतिस्थापन नहीं चुनना है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रश्न दिया गया है कि no sooner was his name called out when he was gone on to stage to receive the award. यहाँ पे कह रहा है कि जैसे ही उसका नाम पुकारा गया वह पुरस्कार प्राप्त करने के लिए मंच पर चला गया। वह पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कहाँ पे चला गया? तो वह पुरस्कार पुरस्कार प्राप्त करने के लिए मंच पर चला गया। तो देखेंगे तो यहाँ पे अगर देखेंगे कोई त्रुटि हो रहा है तो डी ऑप्शन में यहाँ पे त्रुटि हो रहा है, देन वी वांट, फिर वह चला गया, देन ही वांट। ठीक है, तो यहाँ पे अगर देख सकते हैं किस ऑप्शन में, डी ऑप्शन तो हमने चुन लिया, अब व्हेन ही वाज गॉन के स्थान पर क्या होना चाहिए? यहाँ पे जो व्हेन ही वाज गॉन इसके स्थान पर जो व्हेन के स्थान पर होना चाहिए, इसके स्थान पर देन का प्रयोग होना चाहिए। किसका प्रयोग होना चाहिए? तो इसके स्थान पर देन का प्रयोग होना चाहिए। ठीक है, क्यों होना चाहिए? क्योंकि नो सुनर के साथ को कोरिलेटिव कंजक्शन, जो कोरिलेटिव कंजक्शन होता है उसके स्थान पर देन का प्रयोग होता है। तो नो सुनर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो नो सुनर है इसी के साथ जो कोरिलेटिव कंजक्शन आ रहा है उसके साथ कोरिलेटिव जो कंजक्शन आता है उसका नाम है देन है। ओके, उसका क्या नाम है? देन हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पे जो वेन है दिया गया है दोस्तों, इसी के स्थान पर देन का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे जो नो सुनर हो जाएगा, नो सुनर अगर प्लस हेल्पिंग वर्ब होता है, इसके बाद प्लस सब्जेक्ट होता है, प्लस जो अदर वर्ड्स होते हैं, इसके बाद देन का प्रयोग होता है। तो कभी भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, जहां भी कभी भी नो सुनर दिखाई दे देगा उसके, उसके साथ जो प्रयोग होगा देन का प्रयोग होगा। ठीक है, समझ में आ गया क्या होगा प्रयोग? देन का प्रयोग होगा। ठीक है, तो आप लोग ध्यान से देख सकते हैं जो करेक्ट आंसर है यहाँ पे हमने उसको सिलेक्ट किया है, सही से आप लोग को दिखा दिए हैं, समझा दिए हैं कि no sooner was his name called out than हो गया, he want go on to stage to receive the award. यहाँ पे है कि वहीं जैसे ही उनका नाम पुकारा गया वे पुरस्कार लेने के लिए मंच पर चले गए। ठीक है, क्लियर है। आगे चलते हैं हम लोग प्रश्न फाइव पे। यहाँ पे जो फाइव प्रश्न है कि select the most appropriate option of fill on the blanks, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे जो फाइव प्रश्न है यहाँ पे, I I who your friends and well wisher should have been informed about your decision. मैं कह रहा हूँ कि मैं जो आपका मित्र और शुभचिंतक हूँ को आपको निर्णय के बारे में सुनिश्चित किया जाना चाहिए था। ठीक है, तो यहाँ पे जो ब्लैंक्स दिया गया है देख सकते हैं साथियों, यहाँ पे ब्लैंक्स किस स्थान पर दिया गया है ये भी तो थोड़ा सा आप लोग को पता होना चाहिए कि यहाँ पे जो ब्लैंक्स है ये किस स्थान पर ब्लैंक्स दिया गया है। तो यहाँ पे जो ब्लैंक्स दिया गया है हु के जगह पर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे हमने थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे आई हु के जो जगह है यहाँ पे जो है ब्लैंक्स का स्थान दिया गया है। थोड़ा सा हम यहाँ पे टाइप करने में मिस्टेक हो गया है जल्दीबाजी में, ठीक है, तो आप लोग इसको थोड़ा सा समझ लीजिएगा। ठीक है, समझ में तो आप लोग को आ ही जाएगा। तो यहीं पे बात करें कि जो आई हु यहाँ पे ब्लैंक्स दिया गया है इसके जगह पर यहाँ पे जो दिया गया है यहाँ पे आर इज एम और बी, कौन सा यहाँ पे उपयुक्त होगा, कौन सा प्रयुक्त होगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन को हम लोग टिक करेंगे, एम प्रयुक्त होगा, क्योंकि आई के साथ जो है एम प्रयुक्त होता है, एक्सिलरी वर्ब एम प्रयुक्त होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आई के साथ क्या प्रयुक्त होगा, तो यहाँ पे एम प्रयुक्त होगा। आई के साथ क्या होगा, एम प्रयुक्त होगा। क्लियर है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं करेक्ट आंसर में हम यहाँ पे आप लोग को दिखा दिए हैं, यहाँ पे आई हो, आई के साथ क्या होगा प्रयुक्त, एम होगा। Your friend and well wisher where should have been informed about your decision. मैं आपका, मैं जो आपका मित्र और शुभचिंतक हूँ, मुझे आपके निर्णय के बारे में सूचित किया जाना चाहिए। ठीक है, तो आई के साथ क्या हुआ प्रयोग, एम हुआ। क्यों हुआ, क्योंकि एक्चुअली वर्ब एम प्रयुक्त होगा आई के साथ। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। तो फटाफट आप लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। यहाँ पे सिक्स, सिक्स प्रश्न है कि select the most appropriate word, word जो है फिल इन द ब्लैंक्स, उसी तरह फिल इन द ब्लैंक्स है। यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे दिया गया है दो, the complexity of the current environment includes many challenge in general but air pollution, यहाँ पे इन ब्लैंक्स दिया गया। ठीक है, यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो वर्तमान पर्यावरण की जटिलता में सामान्य रूप से कई चुनौतियां शामिल है, लेकिन वायु प्रदूषण में देख सकते हैं, लेकिन वायु प्रदूषण में क्या, तो यहाँ पे देख लीजिएगा <clears throat> अब पब्लिक दिया गया है कॉमन और ओवरऑल और यहाँ पे पार्टिकुलर। तो यहाँ पे जो देखेंगे डी ऑप्शन ये सही हो रहा है, क्योंकि ये जो है किसी ये जो है किसी भी भाव को व्यक्त कर रहा है पार्टिकुलर, विशेष रूप से ये प्रयुक्त हो रहा है। और जो यहाँ पे अगर देखेंगे जो पॉल्यूशन इन पार्टिकुलर, विशेष रूप से ये ध्यान में रखना है कि जो वर्तमान पर्यावरण की जटिलता है, जो हमारे सामान्य रूप से कई चुनौतियां शामिल है, लेकिन वायु प्रदूषण में ये विशेष रूप से योगदान देता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो पार्टिकुलर हो रहा है साथियों ये सही हो रहा है, क्योंकि पब्लिक के मतलब सार्वजनिक होता है, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये सही नहीं हो रहा है। ठीक है, ओवरऑल के मतलब होता है संपूर्ण होता है, समग्र होता है, और कॉमन के मतलब होता है सामान्यता। तो ये नहीं हो रहा है, ये ऑप्शन नहीं हो रहा है, ये ऑप्शन जो है सही तरीका से डिनोट कर रहा है। आप लोग करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो देख सकते हैं पार्टिकुलर, ठीक है, क्योंकि वर्तमान पर्यावरण की जटिलता में सामान्य रूप से कई चुनौतियां शामिल है, लेकिन विशेष रूप से भी वायु प्रदूषण। क्लियर है दोस्तों? चलिए ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं जो सेवन प्रश्न है। सेवन प्रश्न ऐसा ही है कि ये जो है select the correct passive form, मतलब पैसिव वॉइस आ गया, गिवन सेंटेंस से दिया गया है। यहाँ पे कह रहा है कि ये traffic policeman fined Taru for jumping the red light. ठीक है, यहाँ पे कहने का इसका मोटो है कि एक ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने तारू को लाल बत्ती कूदने पर जुर्माना लगाया, लाल बत्ती कूदने पर जुर्माना लगाया। पैसिव इसका बनाना है। एक्टिव वॉइस में जो हमेशा भी थ्री का एक्टिव वॉइस, ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखने के उपरांत अगर हम लोग देखेंगे तो ये सिंपल पास्ट टेंस में ये प्रयोग हो रहा है, सिंपल पास्ट टेंस में प्रयोग हो रहा है। तो अगर हम लोग का इसको सिलेक्ट करना है तो बी ऑप्शन को हम लोग यहाँ पे ठीक करेंगे। Taru was fined by the traffic policeman for jumping the red light. इसका आप लोग तो पैसिव से पैसिव वॉइस पढ़े, एक्टिव टू पैसिव वॉइस पढ़े होंगे, तो आप लोग इसको सही तरीके से टिक कर लीजिएगा। ठीक है, एक ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने तारू पर लाल बत्ती कूदने पर जुर्माना लगाया, तो राइट आंसर यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं करेक्ट आंसर में अगर बात करेंगे क्वेश्चन दिया गया है, ये वाला क्वेश्चन है जो आप लोग देखे हैं, और यहाँ पे जो आंसर है कि Taru was fined by the fined by a traffic policeman for jumping the red light. ठीक है, तो ये जो आप लोग को बताएं ये बिल्कुल सही होगा। एट प्रश्न इसी तरह का है दोस्तों, जो पैसिव फॉर्म से रिलेटेड है, पैसिव वॉइस से रिलेटेड है। The mechanic repaired by bike, the mechanic repaired by bike, mechanic ने मेरी बाइक की मरम्मत की, मैकेनिक ने मेरी बाइक की मेरी बाइक की मरम्मत की। ओके, तो आप लोग तो इसको अच्छे तरीका से सिलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे।
यहाँ पे देख सकते हैं माई बाइक वा हैज बीन, ये तो पहले ही गलत हो गया। यहाँ पे my bike was repaired by the mechanic, ये बिल्कुल सही हो रहा है, ठीक है, मेरी बाइक की मरम्मत मैकेनिक ने की। और मैं my bike was being, being तो कभी नहीं लगेगा, ये भी यहाँ पे गलत हो रहा है। और इज तो कभी नहीं लगेगा, ठीक है, यहाँ पे इज जो है कभी नहीं लगेगा क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में टेंस है ये, क्योंकि जो दिया गया है ये जो the mechanic repaired by bike, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। और पास्ट इंडेफिनिट टेंस की पहचान क्या होती है, subject plus V two plus में क्या होता है दोस्तों, ऑब्जेक्ट होता है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे हम लोग। यहाँ पे नाइन प्रश्न देखिए, नाइन प्रश्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि select the option that expresses the given sentences in indirect speech. मतलब यहाँ पे इनडायरेक्ट नैरेशन का प्रयोग हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे इनडायरेक्ट आ गया, इनडायरेक्ट स्पीच आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अप्रत्यक्ष कथन को चुनना है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो दिया गया है the, pro, the professor said to be media persons, from the, our research we have come to the conclusion that there is life on the planet. Professor ने मीडिया कर्मी से कहा कि हमारे शोध में हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि उस ग्रह पर जीवन है, ठीक है। तो ये इनडायरेक्ट स्पीच है, ये भी आप लोग बहुत अच्छे तरीका से समझे हैं और पढ़े होंगे, क्योंकि यहाँ पे जो रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, रिपोर्टेड स्पीच को हम क्या करते हैं यहाँ पे चेंज करते हैं, ठीक है। तो हम नरेशन के नियम अनुसार प्रोनाउन को भी चेंज किया जाता है, इस बात की क्लियर होगी आपको लोग को जानकारी। तो हम लोग अगर देखेंगे तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है ये सही हो रहा है। चलिए ठीक है, हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, जो यहाँ पे प्रश्न देखिए ध्यान से और आंसर देखिए। क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है answer, the professor said to be media person, ठीक है। अब जब हम इन्वर्टेड कॉमा को हटाते हैं साथियों, समझ लीजिएगा, तो उसके बदले में डैट का प्रयोग होता है, क्लियर है। इसके बाद जो दिया गया है from our research we have come to conclusion that there is life on the planet, ठीक है। तो वही हो गया from from their research they had, ठीक है, क्योंकि वी हो जाएगा यहाँ पे, we first person है, तो फर्स्ट पर्सन आप लोग पता होगा सन बटा एक सौ तेईस, हम लोग पढ़े हैं सन बटा एक सौ तेईस। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन नो चेंज होता है। तो इसलिए यहाँ पे जो वी हो जाएगा ये फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, ये प्रोफेसर, तो यहाँ पे दे हो जाएगा, they had हो जाएगा, come to the conclusion that there was a life on the planet, ठीक है, समझ में आ गया, ऑन that planet. नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं जो टेन प्रश्न है, select the most appropriate synonyms of the given वर्ड्स हो गया। यहाँ पे पर्यायवाची शब्द सुनना है, कठोर का जो पर्यायवाची शब्द है यहाँ पे किस ऑप्शन में सही तरीका से सूचित करा है, कठोर या इसका मतलब मजबूत भी होता है, ठीक है। तो इसको सिनोनिम्स के रूप में देखेंगे तो सिनोनिम्स इसका जो हो जाएगा स्ट्रिक्ट हो जाएगा, सख्त हो जाएगा, सख्त, ये सख्त, ठीक है, सख्त कह सकते हैं या इसके मतलब ही कठोरे होता है, क्योंकि केयरलेस के मतलब आप लोग को पता हो जाएगा लापरवाही हो जाएगा, जेनरस के मतलब उदार और अनविलिंग के मतलब अच्छी अनिच्छुक या इसके मतलब होता है अप्रसन्न होता है। क्लियर है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है। इसी तरह आप लोग दोस्तों आ, सही तरीका से कर सकते हैं। आप लोग अगला भी देख सकते हैं जो इलेवन प्रश्न है कि in the following question out of the given from four alternative select the one which best expresses the meaning of the given word. चार विकल्प दिए गए हैं, इस विकल्प को सबसे बेहतर ढंग से व्यक्त करना है। नोट्स दिया गया है यहाँ पे धक्का देना, इसका मतलब होता है धक्का देना, नोट्स के मतलब। तो सही अब जो वर्ड है यहाँ पे सही वर्ड कौन होता है, या नोट्स के मतलब धक्का देना होता है या कोहनू से छूना भी होता है। इसका सिनोनिम्स की बात करेंगे तो पुक होता है, ढकेलना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं जो सी ऑप्शन है ये सही हो रहा है। तो ये सब सारी चीजें आप लोग को याद करना पड़ता है, याद रखिएगा तभी आप लोग इस तरह को कर सकते हैं। और जो आप लोग को जो पहले प्रश्न सेकंड कराए कॉमन एरर, तो सारे से प्रश्न जो पार्ट्स ऑफ स्पीचेज होते हैं जैसे noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection, ये सारे से प्रश्न आते रहते हैं। और ये सारी जो चीज़ें यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं सिनोनिम्स, एंटोनिम्स होते हैं, वन ऑफ सब्स्टिट्यूशन होते हैं, ये सारी चीज़ को याद करना पड़ता है। जब तक से आप याद नहीं करिएगा तो आप लोग से नहीं पकड़ में आ जाएगा। तो आप लोग को भी इस वन ऑफ सब्स्टिट्यूशन के भी क्लास लेंगे, कॉमन एरर्स के तो हो गया, और आप लोग को एंटोनिम सिनोनिम के भी यहाँ पे जो होगा क्लास लेंगे। आप लोग क्लास को फॉलो कीजिएगा, देखिएगा बहुत ज़्यादा आप लोग को बेनिफिट होगा। तो यहाँ पे ट्वेल्व प्रश्न है, एंटोनिम्स के प्रश्न है, विलोम शब्द है, एडमोनिस के मतलब होता है चेतावनी देना। यहाँ पे देखेंगे तो राइट आंसर कौन सा हो रहा है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन को हम लोग यहाँ पे सही करेंगे। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। इसके मतलब चेतावनी देना होता है, धिकारना होता है, डांटना होता है, ये सारी चीज आप लोग को याद रखना पड़ेगा दोस्तों। वारन मतलब भी चेतावनी देना होता है, ठीक है, और स्कॉल्ड मतलब भी डांटना होता है, चाइल्ड मतलब भी डांटना होता है। तो प्लाउड मतलब होता है ताली बजाना, इसका मतलब क्या होता है, ताली बजाना, ठीक है। तो आप लोग इस ऑप्शन को सही कीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे, देख लीजिए ये भी प्रश्न है नैक का है, यहाँ पे एंटोनिम्स हो गया और नैक मतलब कह रहा है कि कौशल, ठीक है। नैक मतलब क्या होता है, कुछ कौशल या कुशलता होता है। तो इसलिए यहाँ पे जो इनएबिलिटी हो रहा है, असक्ष अक्षमता, ये सही हो रहा है। इनएबिलिटी अक्षमता जो है यहाँ पे सही हो रहा है। एबिलिटी योग्यता, इंटिमिडेट इंटिमिडेट मतलब होता है डराना और लुंसी मतलब होता है पागलपन होता है। अगला प्रश्न देखिएगा जो फोर्टीन प्रश्न है यहाँ पे, स्पेलिंग वर्ड है, यहाँ पे स्पेलिंग को गलत किया गया है, सही वर्तनी वाला शब्द को चुनना है, कौन सा यहाँ पे सही हो रहा है, तो डी ऑप्शन सही हो रहा है, एडवेंचरस, जो एडवेंचरस होता है, एडवेंचरियस होता है, जो साहसिक कार्य होते हैं, इसकी वर्तनी ये शुद्ध यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। और अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, थोड़ी सी मिस्टेक हो सकती है, इंग्लिश वीक है दोस्तों, तो उसके लिए क्षमा के चाहते हैं। करेक्ट स्पेलिंग वर्ड चुनना है यहाँ पे, ल्यूमिनसेंट, ल्यूमिनसेंट सारे का देख सकते हैं, अलग एक ही चीज़ है, लेकिन यहाँ पे एक मिस्टेक है, कहाँ पे मिस्टेक है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सारे सही हैं, कहीं कहीं मिस्टेक होगा तो ए ऑप्शन यहाँ पे जो है ये सही रूप से दिखा रहा है। ताप दीप्ति, इसके मतलब क्या होता है, तो ताप दीप्ति होता है। इसके मतलब क्या होता है, तो इसके मतलब जो ल्यूमी ल्यूमिनेसेंट होता है, इसके मतलब ताप दीप्ति होता है। ठीक है, तो फिफ्टीन प्रश्न लिए थे आज की क्लास में। कैसा लगा क्लास आप लोग को जरूर कमेंट करके बताइएगा, और इस वीडियो वीडियो को जितना हो सकेगा शेयर भी जरूर करिएगा। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में general awareness के प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।